नमस्कार, मैं हूं आपके साथ साक्षी और आप देख रहे हैं Vindhya Times. आज हम बात करेंगे अजब Madhya Pradesh की गजब बानगी की। यहाँ स्मार्ट सिटी बनाने के लिए सात शहरों में करीब 4042 करोड़ खर्च किए जा चुके हैं। लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि इन सात में से पांच शहरों ने बिना पर्यावरणीय मंजूरी के ही करोड़ों के निर्माण कार्य कर डाले। बिना एनवायरनमेंट क्लियरेंस इंदौर को तो 2022 में बेस्ट स्मार्ट सिटी का तमगा भी मिल गया। उज्जैन, ग्वालियर, जबलपुर और सागर ने भी प्रोजेक्ट शुरू करने से पहले state environment impact assessment authority से पर्यावरण संबंधी मंजूरी नहीं ली। जांच पड़ताल में सामने आया कि सतना और भोपाल को छोड़ बाकी शहरों ने मंजूरी के लिए आवेदन ही नहीं किया, जबकि नियम कहते हैं कि बड़े प्रोजेक्ट जैसे बिल्डिंग, नहर, नदी, पक्की सड़कें, हाईवे आदि के निर्माण के लिए सिया की मंजूरी जरूरी है। एरिया बेस्ट डेवलपमेंट हो या पैन जबल सिटी, दोनों में सिया की अनुमति इसलिए जरूरी है ताकि अनुमान लगा सके कि इन प्रोजेक्ट से पर्यावरण को कितना नुकसान होगा और इसकी क्षतिपूर्ति कैसे की जा सकती है। इसी असेसमेंट के सागर आधार पर क्षतिपूर्ति प्लान तैयार किया जाता है। न पेड़ों की जानकारी दी, न लैंड यूज रिपोर्ट। संलग्न की स्मार्ट सिटी मिशन में आठ साल में चार हजार बयालीस दशमलव अड़तीस करोड़ रुपए खर्च हुए, फिर भी कोई शहर पूरी तरह स्मार्ट सिटी नहीं बन पाया। सात शहरों में 650 प्रोजेक्ट पूरे होने थे, सिर्फ तीन सौ छियासी पूरे हो पाए। दो सौ सत्तावन का काम जारी है, बाकी सात कागजों में है। प्रोजेक्ट एरिया के पशु पक्षी और पेड़ों की जानकारी तक नहीं दी। मास्टर प्लान और लैंड यूज की रिपोर्ट भी नहीं दी गई। आपको बता दें कि जब सिया चेयरमैन से बातचीत हुई तो उन्होंने बताया कि कुल प्रोजेक्ट लागत का एक परसेंट तक जुर्माना लगेगा। दो लाख वर्ग फीट से बड़े हर कंस्ट्रक्शन के लिए सिया की मंजूरी जरूरी होगी। जिन्होंने मंजूरी नहीं ली है वो यदि खुद आवेदन कर दे और उन्होंने उल्लंघन किया है तो प्रोजेक्ट लागत का आधा प्रतिशत जुर्माना लगेगा और अगर जांच कर वायलेंस पाएंगे तो प्रोजेक्ट लागत का एक परसेंट जुर्माना लगाया जाएगा। हालांकि अभी कोर्ट ने खुद से जुर्माने की कार्रवाई पर रोक लगाई है। इसके कुछ प्रोजेक्ट्स में छूट रहती है, पर स्मार्ट सिटी इसमें नहीं है।
समस्त देशवासियों, प्रदेशवासियों, विंध्यवासियों एवं रीवा जिले के निवासियों को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। निवेदक विजय सिंह परिहार, कोतवाली थाना प्रभारी, रीवा।